नमस्कार! पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. हमारा आज का प्रसंग महाकवी कालिदास जी के बारे में है. आपने महाकवी कालिदास का नाम तो जरूर सुना होगा. महाकवी कालिदास एक महान कवी और नाटककार ही नहीं, बलकि वो संस्कृत भाषा के विद्वान भी थे. आईए जानते हैं, भारत के महान कवी कालिदास के जीवन की संघर्ष पूर्ण कथा के बारे में. कालिदास के माता पिता, उन्हें पांच वर्ष की आयू में ही छोड़कर चल बसे थे. उनका लालन पालन किसी दयालू अगवाले ने किया, जो की खुद भी अनपड़ था. कालिदास पशूओं की देखभाल में उनका हाथ बटाते थे, तथा पशू चराने के बाद जो समय उन्हें मिलता था, उस समय वो गाव के काली मा के मंदर में जाकर पूजा अर्चना किया करते थे. इसलिए उनका नाम कालिदास पड़ा, कालिदास नाम का शाब्दिक अर्थ है, काली का सेवक. उनके संबंध में कहा जाता है कि मा काली के आशीरवाद से ही वो परम विद्वान बने, वारानसी के नरेश की एक पुत्री थी, जिसका नाम विद्योंत्मा था. राजकुमारी विद्योंत्मा बहुत बुद्धिमान, रूपवती और गुणवान थी. एक दिन राजा ने अपनी पत्नी से कहा, मुझे चिन्ता है कि हमारी राजकुमारी विद्योंत्मा के लिए उसके जैसा ही रूपवान और गुणवान वर कहा मिलेगा. उनकी पत्नी ने कहा कि भरूची विद्वान है, वो सब प्रकार से हमारी पुत्री के लिए ठीक है. राजकुमारी विद्योंत्मा को अपने ग्यान पर बहुत अभिमान था, इसलिए विद्योंत्मा को मनाना आसान नहीं था. राजकुमारी विद्योगमा का ये प्रण्था की वो उसी युवक से विवाह करेगी जो उसे शास्त्रार्थ में पराजित कर देगा उसने अपने माता पिता से कहा की जो पुरुष मुझे शास्त्रार्थ में हराएगा मैं उसी से विवाह करूंगी महाराज ने ये घोशना पूरे राज्य में करवा दी की, जो कोई भी राजकुमारी विद्योगमा को शास्त्रार्थ में हराएगा, राजकुमारी विद्योंत्मा उसी से विवाह करेंगी राजकुमारी विद्योंत्मा से शास्त्रार्थ करने के लिए दूर दूर से बड़े बड़े विद्वान आये, और राजकुमारी से शास्त्रार्थ में हार गए, उन विद्वानों के मन में गलानी उत्पन हो गई, इसके बाद महाराज और महारानी की ओर से विद्वान बरूची ने जब ये सुना तो उसने राजकुमारी विद्योतमा की इस चुनोती को सुझुकार कर लिया। विद्यत्मा बरूची की चुनोती सुनकर गबरा गई। घृकशी बिलकुल भी पसंद नहीं था। इसलिए वह उसे विवा भी नहीं करना चाहती थी। शास्त्रार्थ के दिन विद्योत्मा ने ये शर्ट रखी कि शास्त्रार्थ मूख भाशा में होगा, राजकुमारी विद्योग्मा ने कहा कि मैं आप से संकेतों के द्वारा अपने प्रश्न करूंगी और आप भी संकेतों के द्वारा ही उत्तर देंगे. विद्वान भरूची ने राजकुमारी विद्योगमा की यह शर्थ भी स्विकार कर ली, उसके बाद दर्बार में शास्त्रार्थ शुरू हुआ, तब अपने पहले प्रश्न के लिए राजकुमारी विद्योगमा ने अपनी एक उंगली उपर उठाई, परंतु उसका जे सं गेत देखकर भरूची को कुछ भी समझ नहीं आया, और उसने राजकुमारी विद्योगमा से अपनी हार मान ली, ये देखकर राजकुमारी विद्योगमा खुश हो गई, और उसने भरूची को धन्यवाद कहा, भरूची को अपना यह अपमान सहन नहीं हुआ, और उसने म राजकुमारी विद्योगमा से बदला लेने का संकल्प लिया, घर जाते भरूची को रास्ते में मंद बुद्धी कालिदास दिखाई दिये। तुम्हें इससे क्या? तुम अपना काम करो। उसके बाद कालिदास की यह बात सुनकर भरूची अपने रास्ते चला गया, अभी वो वहां से कुछ ही दूर गया था कि इतने में कालिदास पेड की डाल के साथ नीचे गिर पड़े। उसके बाद उन्होंने भरूची को बुल पूछा की यह तुमने कैसे जाना की मैं पेड से नीचे गिर जाऊंगा। कालिदास की बात सुनकर रुची ने उससे कहा की इसमें जानने की क्या बात है। जो भी मैंने देखा वो तुम्हें बता दिया की आगे क्या होने वाला है। उसके बाद कालिदास ने कहा पर मैं त कालिदास उससे कहने लगा, मुझे तो तुम ज्योच्छी लगते हो, क्योंकि तुमने तो मुझे पहले ही बता दिया कि मैं पेड से नीचे गिर जाऊंगा। कालिदास ने भरूची के पैर पकड़ लिए और उससे कहने लगा कि मुझे पर दया करो और मुझे तुम ये बताओ कि मेरे भाग्य में क्या लिखा है। कालिदास को अपने साथ अपने घर ले गया और घर जाकर उसे विद्वानों जैसे कपड़े पहनाए। फिर वो कालिदास को लेकर राजमहल की तरफ चल पड़ा, रास्ते में जाते हुए भरूची ने कालिदास से कहा कि ध्यान रखना कि महाराज को देखते ही तुम उन पर पुश्प वर्शा करना और ओम स्वस्ती कहकर आशिरवाद देना। दोनों राजा के महल में राजा के पास पहुँचते हैं, तब कालिदास राजा पर पुश्प वर्शा करते हैं और ओम स्वास्ती के बजाए जुष्ट का उच्चारण करते हैं। राजा को कुछ भी समझ में नहीं आता की, वो क्या कह रहे हैं, तब भरूची स्थिती को संभालते हुए कहता है, महाराज, ये बहुत विद्वान ब्राहमन है, इन्होंने आपको एक विशेश आशिरवाद दिया है। ब्रूची आगे कहता है, महाराज, ये विद्वान ब्राहमन कालिदास है, ये आपकी पुत्री राजकुमारी विद्योत्मा के साथ शास्त्रार्थ करने के लिए आए हैं। महाराज ने कालिदास को एक विद्वान ब्राह्मन समझ कर अपनी पुत्री के साथ शास्त्रार्थ करने की आग्या दे दी ब्रुची ने कालिदास से कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए तुम अपना मूह मत खोलना तुम सभी प्रश्णों के उत्तर संकेतों में ही देना नहीं तो राजकुमारी विद्योत्मा के साथ विवाह का अवसर तुम्हारे हाथ से निकल जाएगा पंदितों और विद्वानों को भी बुलाया गया जो उनके संकेतों का अर्थ सभी लोगों को समझा सके राज दर्बार में मौन शास्त्रार्थ शुरू हुआ और पहले की तरह ही राजकुमारी विद्योगमा ने अपनी एक उंगली उपर उठाई जिसका अर्थ था कि परमात्मा ही सत्य है परंतों कालिदास ने समझा कि वो उनकी एक आँख फोड़ना चाहती है इस प्रश्ण के जवाब में उन्होंने अपनी दो उंगली खड़ी कर दी जिसमें वो ये समझाना चाहते थे कि यदि उन्होंने उसकी एक आँख फोड़ी तो वो उनकी दोनों आँखें फोड़ देंगे पंडितों ने कालिदास की ओर से राजकुमारी विद्योत्मा को समझाया कि आपने ठीक कहा है कि इश्वर एक है परंतु आत्मा और पर्मात्मा दोनों सत्य हैं राजकुमारी विद्योगमा इस उत्तर से प्रभावित हुई विद्युत्मा भी कालिदास की दो उन्गलियां देखकर यही समझी थी कि स्रिष्टी में आत्मा और पर्मात्मा दोनों सत्य हैं इसलिए वो दो उन्गलियां देखकर संतुष्ठ हो गई फिर राजकुमारी विद्युत्मा ने अपनी हथेली उठाई अर्थात पांच उंगलियां खड़ी की जिसका अर्थ था कि हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है आप जिस प्रकृती, जगत, जीव या माया के रूप में द्वैत्वाद को स्थापित कर रहे हैं उस सभी तत्व भिन और अलग है, इनसे स्रिष्टी कैसे हो सकती है, राजकुमारी विद्युत्मा की पांच उंगलियां देखकर कालिदास ये समझे की वो उन्हें थपड मारना चाहती है, तो उन्होंने भी अपनी पांच उंगलियों को जोड़कर एक मुठी बना दी और संक केत को देखकर, विद्वानों ने राजकुमारी विद्युत्मा को बताया कि, इनके कहने का तात्पर ये ये है कि, जब तक तत्व अलग-अलग हैं, तब तक इनसे कोई विशेश कार्य सिध्ध हो पाना असंभव है, पांच तत्वों के एक रूप होने में ही, संसार में इ मुठी की तरह है, मुठी में सभी मिल जाते हैं, तो ये स्रिष्टी हो जाती है, ये सुनकर सभा मंडप के दर्शकों की ओर से फिर से तालियां बजने लगी, राजकुमारी विद्योत्मा को अपनी हार माननी पड़ी, और उसने कालिदास से विवाह कर लिया, राजकुमार विद्योत्मा और कालिदास अपने कक्ष में बैठे थे, तभी राजकुमारी ने बाहर से किसी तीव शब्द को सुना, कालिदास से पूछा, केवती, राजकुमारी विद्योत्मा की बात सुनकर कालिदास ने उत्तर दिया, उटवती, विद्योत्मा ने उस शब्द के संस्कृत नहीं आती उसकी बात सुनकर कालिदास ने कहा कि नहीं मैं तो एक अनपड़ ग्वार ग्वाला हूं मैंने संस्कृत कभी नहीं पढ़ा राजकुमारी विद्योत्मा ने जब ये सुना तो उसे आभास हुआ कि शल पूर्वक उसका विवाह एक मंद बुद्धी से कर वाया गया है राजकुमारी ने कालिदास को घर से बाहर निकाल दिया जब तक तुम एक सच्चे विद्वान-पंडित नहीं बन जाते तब तक वापस घर नहीं आना कालिदास ने राजकुमारी विद्योत्मा को बहुत समझाया कि प्रिय, मैं हमेशा तुम्हें खुश रखूंगा, तुम्हें कभी किसी चीज की कमी नहीं होने दूंगा, परंतु राजकुमारी विद्योत्मा को एक मंद बुद्धी को अपने पती के रूप में स्विकार करन पसंद नहीं था, उसने कालिदास से कहा कि तुम जहां से चले जाओ, मेरा पती तो कोई विद्वान ब्राह्मन ही हो सकता है, तुम तो एक मंद बुद्धी ग्वाले हो, कालिदास मंद बुद्धी तो थे, पर लज्जा ही नहीं थे, वे अपने आत्म सम्मान पर पड़ी इ संकल्प लेते हैं, और मा काली के मंदर में चले जाते हैं, कालिदास मा काली के परम भक्त थे, इसलिए वह मा काली के समक्ष ध्यान लगा कर बैठ गए, और वहां पर वह कठोर तप करने लगे, कालिदास ने धीरे धीरे अन्ना और जल का भी त्याग कर दिया, परंतो फिर मा काली उनकी टपस्या से प्रसन नहीं हुई उसके बाद कालिदास अपना सिर मा काली के चरणों में समर्पित करने के लिए तलवार उठाई परंतु मा काली प्रकट होकर कालिदास को ऐसा करने से रोक लेती हैं कालिदास की भक्ती से प्रसन होकर मा काली ने उन्हें विद्वान पंडित बनने का आशिरवाद दिया जब कालिदास के ज्ञान चक्षु खुले तो उन्होंने अनेक स्थानों का भ्रमन किया तथा वेदशास्त्रों का गहन अध्यान करके विद्वत्ता प्राप्त की उसके बाद कालिदास ने विचार किया की अब घर जाना चाहिए अपने घर के दर्वाजे पर पहुँच कर का राजकुमारी विद्योत्मा कालिदास से कहती हैं कि इसमें आभार प्रकट करने की क्या आवश्यक्ता है मैं आपकी पत्नी हूँ कालिदास विद्योत्मा से कहते हैं तुम मेरी पत्नी थी किन्तों तुम्हारी वजह से मुझे ज्ञान की प्राप्ती हुई इसलिए अब तुम मेरी गुरु हो। राजकुमारी विद्योत्तमा कालिदास की यह बात सुनकर बहुत दुख्यी हुई। वो उन्हें समझाने का बहुत प्रयास करती है पर कालिदास उन्हें किसी भी तरह से अपनी पत्नी मानने को तैयार नहीं होते। अंत में राजकुमारी विद्योत्तमा कालिदास को श्राप दे देती है कि तुम्हारी मृत्यू एक नारी के हाथों होगी। कालिदास अपनी पत्नी को छोड़ कर जंगल की तरफ प्रस्थान करते हैं। वो जंगल में ही भ्रमन करने लगते हैं। एक दिन कालिदास घूमते घूमते महाराजा विक्रमादित्य के दरबार में पहुँच गए। महाराजा विक्रमादित्य कला तथा साहित्य के बहुत बड़े प्रशन सक थे। इसलिए उन्होंने कालिदास से एक कविता सुनाने को कहा। जब कालिदास ने उन्हें अपनी कविता सुनाई तो राजा विक्रमादित्य उनकी कविता सुनकर बहुत प्रसन हुए और वो उन्हें अपने दर्बार में ही रहने के लिए कहते हैं। कालिदास राजा विक्रमादित्य की यह बात मान लेते हैं। इसी दौरान उनके जीवन की एक बहुत ही रोचक घटना, बहुत ही प्रचलित है। शास्त्रार्थ का निमंत्रन पाकर कालिदास समराथ विक्रमादित्य से अनुमती लेकर अपने घोडे पर रवाना हुए, गर्मी का मौसम था, काफी तेज धूप थी और कालिदास को प्यास लग गई। थोड़ी तलाश करने पर उन्हें एक टूटी दिखाई दी, जोपडी के सामने एक कुवां भी था, उसी समय उस जोपडी में से एक छोटी बच्ची मठका लेकर बाहर निकली, उस बच्ची ने कुए से पानी भरा, और वहां से जाने लगी। कालिदास उसके पास जाकर बोले, बालिके, बहुत प्यास लगी है, जरा पानी पिला दो, बच्ची ने पूछा, मैं आपको जानती नहीं। पहले अपना परिच्चे दीजिए, कालिदास को लगा, मुझे कौन नहीं जानता, भला परिच्चे देने की क्या आवश्यक्ता है? फिर भी प्यास से बेहाल थे, तो बोले, बालिके, तुम अभी छोटी हो, इसलिए मुझे नहीं जानती, घर में कोई बड़ा हो तो उसको भेजो, वो मुझे देखते ही पहचान लेगा, मेरा बहुत दूर दूर तक नाम और समान है। मैं बहुत विद्वान व्यक्ती हूँ, कालिदास के घमंट भरे वचनों से, अप्रभावित बालिका बोली, संसार में सिर्फ दो ही बलवान है, और उन दोनों को तो मैं जानती हूँ, अपनी प्यास बुझानी है तो उन दोनों के नाम बताएं, थोड़ा सोचकर कालिदास बोले, मुझे नहीं पता, तुम ही बता दो, मगर मुझे पानी पिला दो। बालिका बोली, वे दो बलवान हैं, अन्ना और जल, भूख और प्यास में इतनी शक्ती है कि वो बड़े से बड़े बलवान को भी जुका देती है, देखिए, प्यास ने आपकी क्या हालत बना द कालिदास चकित रह गए, बड़े बड़े विद्वानों को पराजित कर चुके कालिदास, एक बच्ची के सामने निरुत्तर खड़े थे, बालिका ने पुना पूछा, सत्य बताए, कौन है आप? कालिदास थोड़े नर्म होकर बोले, मैं बटोही हूँ, मुस्कुराते हुए बच्ची बोली, आप अभी भी जूट बोल रहे हैं, संसार में दो ही बटोही हैं, बताएए वे दोनों कौन हैं? तेज प्यास ने पहले ही कालिदास की बुद्धी कक्षीन कर दी थी, पर लाचार होकर उन्होंने फिर से अनभिग्यता व्यक्त कर दी, बच्ची बोली, एक स्थान से दूसरे स्थान तक बिना थके जाने वाला बटोही कहलाता है, बटोही दो हैं, चंद्रमा और सूर्य, आप तो ठक गए हैं, भूख और प्यास से बेदम है, आप बटोही कैसे हो सकते हैं? इतना कहकर बालिका ने पानी से भरा मटका उठाया, और ज्यंपडी के भीतर चली गई, अब तो कालिदास और भी दुखी हो गए, इतना अपमानित वह जीवन में कभी नहीं हुए, प्य से शरीर की शक्ती घट रही थी, दिमाग चक्रा रहा था, उन्होंने पास से ज्यंपडी की तरफ देखा, तभी अंदर से एक व्रिधिस्त्री निकली, उसके हाथ में खाली मटका था, वह कुए से पानी भरने लगी, अब तक काफी बिन्म हो चुके कालिदास बोले, माते, पानी पिला दीजिये, बड़ा पुर्ण्य होगा, वह स्त्री बोली, बेटा, मैं तुम्हें जानती नहीं, अपना परिचय दो, तो मैं तुम्हें अवश्य पानी पिला दूंगी, कालिदास ने कहा, मैं महमान हूँ, कृपिया आप मुझे पानी पिला दे, वह स्त्री बोली, तुम महमान कैसे हो सकते हो, संसार में दो ही महमान है, धन और योवन, इन्हें जाने में समय नहीं लगता, सत्य बताओ कौन हो तुम? अब तक कि सारे तरकों से पराजित हताश कालिदास बोले, मैं सहनशील हूँ, अब पानी पिला दे, उस स्त्री ने कहा, नहीं नहीं, सहनशील तो संसार में दो ही हैं, धर्ती और पेड, कालिदास लगभग मूर्शा की स्थिती में आ गए, तर्क वितर्क से जिला कर बोले, मैं हठी हूँ, स्त्री बोली, फिर असत्य, हठी तो संसार में दो ही हैं, नाखून और केश, कितना भी काटो, बार बार निकल आते हैं, पूरी तरह पराजित हो चुके, कालिदास ने कहा, मैं मूर्ख हूँ, उस स्त्री ने कहा, नहीं, तुम मूर्ख कैसे हो सकते हो, मूर् सासन करता है, और दूसरा दरवारी, जो राजा को प्रसन करने के लिए, घलत बात पर भी, तरक करके, उसको सही सिध करने की चेश्ठा करता है, कालिदास उस व्रिध इस्त्री के चरणों में गिर पड़े, और पानी की जांचना में गिर गिड़ाने लगे, उस व्रिध इस्त्री ने बोला उठो वत्स कालिदास ने यह आवाज सुनकर उपर देखा तो साक्षात माता सरस्वती वहां खड़ी थी कालिदास उन्हें नत्मस तक हो गए सरस्वती माता ने कहा शिक्षा से ज्ञान आता है ना कि अहनकार तुमने मान और प्रतिष्ठा को ही अ इसलिए मुझे तुम्हारे चक्षु खोलने के लिए स्वांग करना पड़ा इस प्रकार कालिदास को अपनी नश्वर विद्वता का भान हो गया एक दिन कालिदास की इच्छा हुई की वो दर्बारी जीवन पर एक नाटक की रचना करी कालिदास नाटक की रचना करने प्राप्त हो कालिदास का पहला नाटक मालविका मित्रम बहुत लोग प्रिय हुआ तथा उनके दूसरे नाटक शकुन तलम ने भी बहुत अधिक सफलता प्राप्त की इससे नाटक कार के रूप में कालिदास की ख्याती में चार चांद लग गए एक दिन राजा विक्रमादित्य ने कालिदास से कहा तुम इतनी सारी कविताओं की रचना करते हो परंतु मेरी प्रशंसा में कोई कविता लिखने पर इनकार क्यूं कर देते हो कालिदास ने कहा, महाराज, निसंदे, आप एक महान राजा हैं, परन्तो किसी नाश्वान प्राणी की प्रशंसा करना कविता का लक्ष्य नहीं है राजा विक्रमादित्य कालिदास की यह बात सुनकर नाराज हो गए और उससे कहने लगे की तुम मेरे दर्बार में रहते हो, फिर भी अन्यकवियों की तरह मेरा गुणगान नहीं करते कालिदास राजा विक्रमादित्य के इस व्यवहार से दुखी होकर राज दर्बार को छोड़ कर चले गए और वो किसी अन्यगाव में जाकर बस गए उनके जाने के बाद कुछ समय के पश्चात राजा विक्रमादित्य को बहुत पच्चतावा हुआ और उन्हें कालिदास की याद आने लगी, राजा विक्रमादित्य कालिदास की खोज भी शुरू करवाते हैं, किन्तो कालिदास उन्हें कहीं भी नहीं मिलते एक दिन राजा विक्रमादित्य को कालिदास की खोज करने के लिए एक उपाय दिखाई दिया, राजा विक्रमादित्य अपने राज दर्बार में जाकर ये घोशना कर देते हैं कि जो भी व्यक्ति उन्हें सबसे नवीन कविता सुनाएगा, उसे एक लाख स्वर्न मुद्रा उसके बाद राजा विक्रमादित्य दर्बार के सभी पंडितों की सभा बुलाते हैं और उनसे कहते हैं कि जब तक कालिदास नहीं आ जाते तब तक आप सभी कविताओं को पुरानी बताते जाना कविता सुनाने के लिए राज दर्बार में प्रति दिन अनेकों कवी आते हैं परंतु राज दर्बार में सभी पंडित उनकी कविता को पुराना बता देते जब ये बात कालिदास के कानों में पड़ी तो वह राजा के मन की बात जान लेते हैं कवियों को वापस निराश होकर लोटते देखकर उनको बहुत दुख हुआ वह राजा को कविता सुनाने के बारे में सोचते हैं इसके बाद कालिदास एक कविता की रचना करते हैं और किसी रास्ते चलते आदमी को बुला कर कहते हैं कि यह कविता राजा विक्रमादित्य को जाकर सुनाओ, और उनसे कहना कि, यह कविता तुमने लिखी है, इसके बदले में वो तुम्हें बहुत पुरस्कार देंगे, किन्तु वो आदमी कालिदास से कहता है कि, मैं तो ना कोई कवी हूँ, और ना ही कोई विद्वान, मैं यह कविता कैसे सुना सकता हूँ? इस पर कालिदास ने उससे कहा, मेरी बात मानो, और यह कविता जाकर तुम राज दर्बार में सुनाओ, बदले में तुम्हें बहुत सारा धन प्राप्त होगा। वो आदमी कालिदास की बात सुनकर, राजा विक्रमादित्य के दर्बार में जाकर कविता सुनाने लगता है, कविता में कालिदास ने लिखा था कि, आपके पिता ने कभी मुझसे 91 करोड स्वर्ण मुद्राएं उधार ली थी, जो अब तक आपने उस धनराशी को मुझे वापस नहीं लोटाया है, राजदर्बार के सभी पंडित इस कविता को सुनकर सन रह गए, फिर वो आदमी उन पंडितों से पूछता है कि, क्या आप सबने मेरी कविता को पहले कभी सुना है क्या? उसकी बात सुनकर राजदर्बार के सभी पंडित इस असमंजस में पढ़ जाते हैं, यदि हम हां कहेंगे, तो राजा को 91 करोड स्वर्ण मुद्राएं, इस व्यक्ति को देनी पड़ेगी, और यदि वो नहीं कहते हैं, तो ये कविता नहीं मानी जाएगी। वो आदमी कहता है कि, यदि आपके विद्वानोंने मेरी कविता पहले नहीं सुनी हो, तो ये मेरी कविता नहीं मानी जानी चाहिए, और मुझे एक लाख स्वर्ण मुद्राएं मिलनी चाहिए। राजा विक्रमादित्य उस आदमी की चतुराई से बहुत खुश होते हैं, और उसे इनाम के रूप में एक लाख स्वर्ण मुद्राएं दे देते हैं। उसके बाद राजा विक्रमादित्य उस आदमी से पूछते हैं, क्या ये कविता तुमने स्वयम लिखी है? राजा की बात सुंकर वो आदमी थोड़ा घबरा गया राजा विक्रमादित्य उस व्यक्ति से कहते हैं कि दरो मत अब ये धन तुम्हारा है सच सच बताओ अगर जूट बोलोगे तो दंड मिलेगा वो व्यक्ति कहता है कि महाराज यह कविता मैंने नहीं लिखी हमारे गाव में एक विद्वान है यह कविता उन्होंने ही लिखी है उस व्यक्ति की बात सुनकर राजा विक्रमादित्य समझ जाते हैं कि यह कविता अवश्य ही कवी कालिदास ने लिखी है फिर वो उस आदमी से पूछते हैं कि तुम्हारा गाव कौन सा है तुम कहां रहते हो मुझे उस विद्वान से मिलना है वो व्यक्ति राजा विक्रमादित्य को कालिदास के घर पर ले कर जाता है राजा विक्रमादित्य कालिदास से मिलकर कहते हैं कालिदास मैं समझ गया था कि यह कविता तुमने ही लिखी है तुम मेरी अनुचित कही हुई बात को भूल जाओ और राज दर्बार में वापस चलो कालिदास राजा की बात मान लेते हैं और उनके साथ दर्बार में चलने के लिए तयार हो जाते हैं इस मेलमिलाप के बाद भी उनमें मतभेद बने रहते हैं जब भी कोई ऐसी वैसी बात होती तो कालिदास कहीं रूट कर चले जाते और बहुत मनाने के बाद ही वापस लोटते थे एक बार तो ऐसा हुआ की कालिदास दर्बार में आने से इनकार कर देते हैं एक बार राजा विक्रमादित्य को ये जानने की इच्छा हुई कि कालिदास उनके बारे में क्या सोचते हैं? इसलिए अपना भेश बदलकर राजा विक्रमादित्य कालिदास के पास पहुंचते हैं राजा कालिदास को देखकर उनको प्रणाम करते हैं और उनसे कहते हैं कि मैं धारा नगर से आया हूं कालिदास उन्हें पधारने के लिए कहते हैं और वो उनसे राजा विक्रमादित्य के बारे में पूछते हैं कालिदास के पूछने पर राजा बोलते हैं कि उनका हाल ही में दिहान्त हो गया कालिदास राजा की मृत्यू पर बहुत भावख होते हैं और उनके गुणगान में एक कविता सुनाते हैं तब राजा विक्रमादित्य अपने असली रूप में आकर कहते हैं कि कालिदास आज तुमने आखिर मेरा गुणगान अपनी कविता में करही दिया कालिदास राजा विक्रमादित्य को जिन्दा देखकर बहुत प्रसन होते हैं और उन्हें अपने गले से लगा लेते हैं कुछ समय के पश्चात दोनों में फिर से मनमुटाव हो जाता है और कालिदास श्रीलंका चले जाते हैं श्रीलंका के नरेश कुमार दास कालिदास का बड़ा संम्मान करते थे फिर भी कालिदास ने उनके पास ना जाने का निश्चय किया कालिदास सोचते हैं कि यदि राजा कुमारदास को मेरे यहां आने का पता चला तो वो राजा विक्रमादित्य को मेरे जहां होने की सूचना दे सकते हैं अताह कालिदास किसी नर्तकी के जहां ठहर जाते हैं, राजा विक्रमादित्य की तरह, राजा कुमारदास भी साहित्य तथा कला के बहुत प्रेमी थे। इसलिए वो अपने नगर में यह एलान करवाते हैं कि जो कोई भी व्यक्ती इस शंद को पूरा करेगा, उसे महाराज एक लाख स्वर्ण मुद्राएं प्रदान करेंगे। किन्तु कोई भी व्यक्ती उस शंद को पूरा नहीं कर पाता, तब एक नर्तकी यह बात कालिदास को बताती है। कालिदास उस नर्तकी से कहते हैं, ये शंद तो बहुत आसान है, मैं इसे पूरा कर सकता। नर्तकी कालिदास से शंद की रचना करने के लिए कहती है, नर्तकी सोचती है कि इस शंद पर महाराज मुझे अवश्य पुरसकार देंगे, किन्तु ये कालिदास ले लेगा, इसलिए वो कालिदास को पीछे से सुरा घोप देती है, जिससे कालिदास की मृत्यू हो जाती है नर्तकी जब वो शंद राजा को सुनाती है तो वो सुनकर बहुत प्रसन होते हैं परन्तु राजा कुमारदास शंद की शैली से समझ जाते हैं कि ये शंद कवी कालिदास ने लिखी है राजा कुमारदास नर्तकी से पूछते हैं क्या शंद सच मुझ तुमने लिखी है? सच सच बताओ, अन्यथा तुम्हें कालकोछरी में बंद करवा दूंगा। ये बात सुनकर नर्तकी डर गई और वो राजा से कहने लगी कि शमा करे महाराज, ये शंद मैंने नहीं लिखी, मुझे लालच ने अंधा कर दिया था, इसलिए मैंने उस रचनाकार की हत्या कर दी, जिसने ये शंद लिखी थी। राजा कुमार दास तुरंथ नर्तकी के साथ उसके घर जाते हैं, और वहां जाकर देखते हैं कि कवी कालिदास का मृत शरीर जमीन पर पड़ा है। राजा कुमार दास कहते हैं कि हे भगवान थोड़े से धन के लालच में इस दुष्ठ नारी ने इस महान व्यक्ती के प्राण ले लिए। राजा कुमार दास कवी कालिदास का दा संसकार करवाते हैं। राजा कुमार दास उनकी मृत्यू के शौक से इस कदर डूग जाते हैं कि खुद भी उसी चिता में कूद पड़ते हैं जिससे उनका शरीर भी जलकर राख हो जाता है। एक शिलालेख के अनुसार महाराजा विक्रमादित्य के आश्रय में कार्तिक शुकला एकादशी रविवार के दिन 95 वर्ष की आयू में कवी कालिदास ने अपने प्राण त्यागे थे। महाकवी कालिदास संस्कृत भाशा के कवी और नाटककार थे। वो महाराजा विक्रमादित्य के दर्बार के नवरत्नों में से एक थे। उनकी रचन अभिज्ञान शांकुतलम सबसे प्रसिद्ध है। आशा करते ही कि आपको हमारी यह प्रस्तुती अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।